नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जीएस, आप देख रहे हैं Guruji for any Indian exam YouTube channel, जहां पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। और देखिए छंद का ये तीसरा पार्ट है। इससे पहले मैंने दो पार्टों को बहुत अच्छे तरीके से समझाया है, उस उनको आप देखोगे तो तब पता चलेगा। प्लेलिस्ट में जाइए और छंद की प्लेलिस्ट में ओपन कीजिए, उसके अंदर आपको दो पार्ट मिल जाएंगे और ये तीसरा पार्ट भी उसी के अंदर मिलेगा। और जैसे जैसे नए पार्ट आएंगे वो मिलते जाएंगे। और उस प्लेलिस्ट में जाकर आप बेल आइकन को दबाते हैं तो आपको और आपको किसी भी मतलब कि आपको संस्कृत शिक्षण विधियों में है तो शिक्षण विधियों की एक प्लेलिस्ट बनाई हुई है, उसके अंदर जाइए आप, तो सभी तरह की प्लेलिस्ट बनी हुई है। चलिए तो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं मात्रिक छंद। एकमात्र हमारा जो छंद है ना, उसके अंदर मैंने छंद की जो नॉर्मल भाषा होती है, मात्रिक छंद क्या होता है, वर्णिक छंद क्या होता है, उनको मैंने दो पार्टों के अंदर समझाया है। और उनमें मैंने दो छंद भी कंप्लीट करा दिए थे, इंद्र वज्रा और उपेंद्र वज्रा, ये दो छंद कंप्लीट कराए थे मैंने उन दो पार्टों के अंदर। तो देखिए अब मात्रिक छंद हमारा एक ही है, कौन सा है? आर्य छंद। ओनली वन, ओनली वन एक ही है, वो है आर्य छंद, ये ध्यान रखना। तो देखिए अब मैं आपको कि मेरा मकसद क्या है, आपको याद करवाना। क्या याद कराना कि क्या कि एग्जाम में question कैसे आते हैं उस हिसाब से याद करवाना। देखिए मैं आपको पहले ये हिंदी अर्थ समझाता हूँ, उसके बाद मैं ये आपको इसका जो सूत्र है ना ये बाद में बताऊंगा। तो इसके अंदर क्या लिखा है देखिए हिंदी अर्थ, जिस छंद के प्रथम और तृतीय चरण में बारह बारह मात्राएं होती है तथा द्वितीय द्वितीय चरण में अठारह मात्राएं तथा चतुर्थ चरण में पंद्रह मात्राएं होती है, वह छंद आर्य छंद कहलाता है। तो चलिए देखिए अब मैं इसकी जो संस्कृत में लिखी हुई परिभाषा है ना उसको समझना बहुत जरूरी है। देखिए लिखा है कि यस्याः पादे प्रथम द्वादश मात्रा तथा तृतीय अपि अष्टादश द्वितीय चतुर्थ के पंचदश सा आर्य। ये देखिए जो अभी हमने पढ़ा है ना यहाँ से लेके यहाँ तक, उसी का संस्कृत में ये अनुवाद। तो आपको देखिए इसमें ये सारी चीजें देखने की जरूरत नहीं। देखिए आप यहाँ पे देख सकते हैं प्रथमा लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा है तृतीया, तो प्रथम और तृतीय चरण में, और यहाँ पे लिखा बारह, तो ये हो गया ना प्रथम और तृतीय चरण में बारह बारह मात्राएं। चलिए ये हो गया, क्योंकि हम मात्रिक छंद पढ़ रहे हैं तो इसलिए मात्रा ही गिनने पड़ेगी हमें। कैसे गिननी है क्या करना वो मैंने दो पार्टों के अंदर बता दिया पहले ही। तो ये बारह बारह मात्राएं गिननी पड़ेगी पहले और तीसरे चरण के अंदर। चरण कैसे, अभी यहाँ पे इस जो ये उदाहरण है इसके अंदर मैं आपको बता दूंगा। और आगे क्या देखिए अष्टादश द्वितीय, तो यहाँ पे क्या लिखा दूसरे चरण में अठारह, अष्टादश मतलब अठारह होता है संस्कृत में ना, तो अष्टादश संस्कृत में कहते हैं अष्टादश और हमारे हिंदी में कहते हैं अठारह। तो देखिए ये है अष्टादश और ये द्वितीय चरण है, इसके अंदर अठारह मात्राएं होगी। चतुर्थ चरण में क्या होगा, पंद्रह मात्राएं होगी। अब देखिए एक चीज यहाँ पे और ध्यान रखना आप कि अगर एग्जाम में ये दे दे खाली इतना इतना दे दे और आपको ये पूछे कि निम्न इसमें छंद कौन सा है, ये इतनी लाइन, दोनों लाइनें दे दे और इसमें छंद किया तो आप पहचान कैसे करनी पता? यहाँ पे आप दिमाग लगाना ही मत आप फालतू का, यहाँ दिमाग मत लगाना, यहाँ देखना आप, यहाँ देखिए, यहाँ बोलिए सा आर्य बोलते तो आर्य छंद नाम आता है ना ऐसा, तो ये इसमें ये आर्य छंद कर देना। ऐसे question कम आते हैं लेकिन ध्यान रखना आप, ना, नॉर्मल question होते हैं ये। चलिए अब देखते हैं हम उदाहरण, जो उदाहरण के माध्यम से हम पूरा ये छंद समझते हैं। तो देखिए उदाहरण के अंदर देखिए क्या लिखा है, दानम भोगो नासः तिस्त्रो गत गतस्यो भवन्ति वित्तस्य त्यो न ददाति न भुवक्ते तस्य तृतीया राति भवन्ति। तो देखिए अब इसके अंदर क्या है वो देखिए आप, मेन चीज़ है ना जो हमें समझनी है ना, ये लाइनें क्या लिखी हुई है वो समझना आपको जरूरी है ही नहीं बिल्कुल। ये छंद पढ़ रहे हैं तो ये अर्थ तो किसी की समझना नहीं, नहीं आपको, खाली आपको ये देखनी है कि मात्राएं कितनी है, मात्रा गिनना है तो मैंने बता दिया पहले आप सबको। तो देखिए आपको यहाँ पे क्या बताया गया था, प्रथम और तृतीय चरण में बारह बारह मात्राएं, प्रथम और तृतीय चरण में बारह बारह मात्राएं। तो ये रहा प्रथम चरण और ये रहा तृतीय चरण। तो चलिए पहले इस इनकी मात्राएं गिन लेते हैं। देखिए बारह कैसे होगी, यहाँ पे देखिए ये दो, दो चार, दो छः, दो आठ, दो दस और दो बारह। अब ये बारह कैसे हुई, मात्राएं कैसे गिनते हैं, ये मैंने उन दो पार्टों के अंदर अच्छे तरीके से बताया। अगर वो वहाँ पे आपको समझ में नहीं आए तो फिर बताना, मैं एक पार्ट और अपलोड कर दूंगा, ऐसा कुछ नहीं है ना। मेरा काम क्या है, आपको समझ में आना चाहिए हर चीज़। अभी हम कौन सा छंद पढ़ रहे हैं आप बताइए, कौन सा पढ़ रहे हैं? आर्य छंद, याद रखना ना। चलिए यहाँ पे बारह हो गई तो यहाँ पर भी बारह ही है, गिन लीजिए आप आराम से गिन सकते हैं। देखिए यहाँ पे दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह। अब इनको कैसे गिनते हैं वो मैंने सब बता दिया पहले, इसीलिए आपको अभी यहाँ पे देखिए ये यहाँ पे बारह, यहाँ पे बारह, इस, इसका मतलब ये पहली लाइन तो कंप्लीट होती है। दूसरी लाइन क्या कहती है कि भाई द्वितीय चरण में अट्ठारह मात्राएं होनी चाहिए। अब ये रहा दूसरा चरण, इसके अंदर अट्ठारह मात्राएं है। अब आपको अट्ठारह मात्राएं गिननी है, तो देखिए मैं गिन धीरे धीरे गिनता हूँ। चलिए आपको यहाँ पे मैं ये भी बता दूंगा कैसे गिनते हैं मात्राएं, जहाँ जहाँ मैं मात्राएं गिन रहा हूँ वहाँ पे ध्यान रखना ना। तो इसको मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ। चलिए यहाँ पे देखिए, ये देखिए आप बोलोगे ये ती छोटा है, ये गुरु क्यों बना? इसलिए बना क्योंकि मैंने बताया था ना, जो आधा वर्ण होता है ये अपने पूर्व वाले वर्ण को डबल कर देता है। तो यहाँ पे एक मात्रा ही थी, यहाँ पे ये एस की वजह से, से की वजह से दो हो गई, हो गई। चलिए यहाँ पे तो ऑटोमेटिक ही दो है ही। और अब अगला देखते हैं, यहाँ पे देखिए आप चार चार मात्राएं समझ में आ गई, अब चार हो गई। अब देखिए यहाँ पे गे एक ही अपने आप ही, यहाँ पे एक ही है, और यहाँ पे गति लिखा ना, ये से नहीं, ये ध्यान रखना। तो ये एक हो गई और यहाँ पे दो हो गई यो की, और एक, और ये एक, और यहाँ पर भी एक ही होगी, मतलब यहाँ पे दो है ना, ये ध्यान रखना। यहाँ पे दो किस लिए है, ये दो इसलिए क्योंकि ये न है ना, इसमें आएगा। मैंने बताया ना, जो आधा वर्ण होता है ये अपने पूर्व वाले वर्ण को डबल कर देता है। ये पूर्व वाला वर्ण वे है, इससे न से पहले वाला, और इसको कर दिया डबल। वैसे वे के अंदर एक ही मात्रा होनी चाहिए, लेकिन यहाँ डबल है क्योंकि न आया इसके आगे। चलिए ती में एक ही मात्रा है तो एक हो गया, और वी एक ही है, और यहाँ पर देखिए ये से इसको डबल कर रहा है तो एक को, तो यहाँ पे डबल हो गया, और ये दो। तो आपको मैंने ये यहाँ पे मात्राएं बार बार मैं नहीं बताऊंगा, इसीलिए मैंने यहाँ पे बता दिया, समझ गए आप। चलिए ये दूसरे वर्ण के अंदर देखिए अठारह मात्राएं होगी, गिन लीजिए भले आप आराम से गिन सकते हैं। इसके अंदर अठारह मात्राएं हैं, और जो ये चौथा चरण है ना, इसके अंदर पंद्रह मात्राएं हैं। कितनी? पंद्रह मात्राएं। तो अब आपको देखिए इतना ही ध्यान रखना आर्य छंद के अंदर कि अब पहले और तीसरे चरण के अंदर बारह बारह मात्राएं, और दूसरे और चौथे चरण के अंदर, दूसरे के अंदर तो अट्ठारह मात्राएं आएगी और चौथे चरण के अंदर पंद्रह मात्राएं आएगी। इतना याद रखना ही पड़ेगा। और ये लाइन आ जाए तो मैंने बता दिया, इसके अंत में आर्य लिखा हुआ है तो इसके अंदर आर्य छंद कर देना। और आर्य छंद की अगर आपको पूछ ले कि विशेषता क्या है, तो ये विशेषता आपको लिखनी पड़ेगी प्रथम और तृतीय चरण में ये विशेषता, ये जो विशेषता है ना, इसके अंदर मैंने बताया ना प्रथम और तृतीय, और ये बारह, यहाँ पे द्वितीय, यहाँ पे अठारह, ये चतुर्थ, ये पंद्रह, समझ गए। बस ये था आर्य छंद, इसको याद करना बहुत जरूरी था। इसका question आपके एग्जाम में आएगा, तब आप क्या करोगे, ये जैसे मैंने बताया वैसे करना है, कुछ नहीं करना है, बस आपको ज़्यादा से ज़्यादा मात्राएं गिननी है। पहले तो आ, पहले और दूसरे चरण के, तीसरे चरण के अंदर मात्राएं गिनना, बारह बारह है तो आपको पचास परसेंट तो फिक्स हो ही जाएगा कि हाँ यही आर्य छंदी है। लेकिन थोड़ा बहुत और ध्यान रखना कि इसमें अठारह अठारह होनी चाहिए और इसमें पंद्रह होनी चाहिए चौथे चरण में, बस इतना ही था। अब आते हैं हमारे वर्णिक छंद। मात्रिक छंद एक ही था, अब जो हम पढ़ेंगे ना वो सारे के सारे वर्णिक छंद है, ये ध्यान रखना। और इस छंद जो अब हम पढ़ेंगे ना, अनुष्टुप छंद पढ़ेंगे ना, इसमें मैं तो आपको ये की बात बोलूंगा कि आपको सिर्फ एक ही बात ध्यान रखनी है इसको याद करने के लिए, बाकी आप चाहे जहाँ पर जितना चाहो जितना पढ़ो उससे कोई मतलब नहीं। लेकिन मैं आपको जो बात बता रहा हूँ ना वो फिक्स रखिए कि आपको इसके अंदर एक ही ध्यान रखना है कि जो भी आप यहाँ पे वर्ण देखिए, आपको मैंने एक पहले ही बता दी कि मात्रिक छंद हमारे जो छंद है इनके अंदर सिर्फ और सिर्फ एक ही है, कौन सा? आर्य छंद, उसको हमने पढ़ लिया। अब मात्रिक का कहीं नाम ही नहीं आना, तो आपको आपके दिमाग में आना चाहिए कि हाँ मात्रिक तो अब एक ही है, मात्रिक अब मात्राएं क्यों गिनेंगे, अब हमें एक बार तो गिनने होंगे वर्ण। वर्ण गिनते हैं तो मैंने बताया था वर्ण तो एक एक ही होता है, जो आधा होता है उसको गिनते ही नहीं है, उसको गिनेंगे नहीं, ना किसी के आगे गिनेंगे ना पीछे गिनेंगे, आधा होता है उसका कोई मतलब नहीं होता, बाकी पूरे पूरे वर्ण ही गिने जाते हैं, चाहिए उसे एक ही गिना जाता है ना, उसमें गुरु लघु वाला कोई लफड़ा नहीं है, यह ध्यान रखना। तो देखिए इसके अंदर आपको अनुष्टुप के अंदर एक ही बात ध्यान रखनी है कि प्रत्येक चरण में आठ आठ वर्ण होते हैं, प्रत्येक चरण में आठ आठ वर्ण होते हैं। तो आप एग्जाम के अंदर कोई आपके उदाहरण सामने आ गया और पूछा गया कि इसमें कौन सा छंद है, तो आपको सिर्फ सीधे वर्ण गिनना, एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ, क्योंकि ये से आधा है तो इसका कोई सारांश नहीं है इस, इसके अंदर, शब्द के अंदर। ये आठ हो गया। अब देखिए यहाँ पे गिन लीजिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ये आठ, क्योंकि ये मैं आधा है, इसका कोई मतलब नहीं। अब देखिए एक, एक सेकंड, अब देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात और ये आठ, क्योंकि ये ते आधा है, कोई मतलब नहीं। एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ, कितने हो गए? बत्तीस हो गए ना। बस आपको मेन बात ये, क्योंकि हमारे जित-, जितने छंद आगे पढ़ेंगे ना, हमारे जो कोर्स के अंदर है लगभग उनके अंदर कहीं पर भी आठ वर्णों का छंद नहीं है, ये बात आपको मैं बता देता हूँ पहले ही, ठीक है। चलिए अब आपने ये पढ़ लिया, कौन सा अनुष्टुप छंद पढ़ लिया, लेकिन कुछ एक स्टूडेंट कहेंगे सर नहीं, हमें तो पूरी विशेषता ही बताओ। तो चलिए विशेषता बता देते हैं। क्या लिखा है, श्लोकः षष्ठम गुरुर्गे सर्वत्र लघु पंचमम द्विचतुष्पादयो ह्रस्वम सप्तम दीर्घ मनयो। क्या दीर्घ मनन्यो है ना। तो इसको अब इसकी जो अर्थ है ना, इसको आपको समझना बहुत जरूरी है। जिस श्लोक के प्रत्येक चरण में छठा अक्षर गुरु, पांचवा अक्षर लघु, ठीक है। अब देखिए कुछ एक स्टूडेंट कहेंगे सर आठ आठ का तो हम नहीं मानेंगे ही ना, मानेंगे नहीं। तो चलिए आप नहीं मानते हो तो चलिए आपको मैं और बता देता हूँ क्या, कि आपको यहाँ पे पहले तो पांचवा अक्षर देखना है, ये जो है ना चरण, इसके अंदर पहला तो पांचवा अक्षर देखना है, तो एक दो तीन चार और ये पांचवा कौन सा है, ले, ली है ना, ली, ली लिखा हुआ है, ये पांचवा है। तो इसमें ये कहाँ है, यहाँ पे देखिए, मैं अभी यहाँ पे ये, ये देखिए पांचवा अक्षर लघु होगा, तो ली क्या है, लघु ही है ना, अभी मैंने आपको बताया, याद कीजिए, लघु ही है ना। चलिए, और छठा अक्षर गुरु होना चाहिए, छठा ली के बाद में ये पांचवा और ये देखिए छठा आ रहा है दा, तो दा क्या है, गुरु ही है। तो देखिए ये पांचवा अक्षर लघु और, अ, छठा अक्षर गुरु होता है, उसके अंदर अनुष्टुप छंद होता है। लेकिन कुछ स्टूडेंट कहेंगे सर नहीं, अभी भी हम नहीं मानेंगे, आप कुछ और परिभाषा और इस, इसके अंदर एक्स्ट्रा जोड़ो। तो चलिए जोड़ देता हूं मैं, और आप इतना ध्यान रखोगे इतने से ही आपका आंसर आ जाएगा, लेकिन और देख लेते हो ना। देखिए अब देखिए प्रथम व तृतीय चरण में, किसमें, ये पहला और ये तीसरा। इस चरण में सातवां वर्ण गुरु तथा द्वितीय व चतुर्थ चरण में सातवां वर्ण लघु होता है। तो देखिए इन चरणों में सातवां वर्ण है ना, देखिए सातवां वर्ण गिन लीजिए, सातवां वर्ण होगा गुरु। तो देखिए एक दो तीन चार पाँच छह और ये देखिए गुरु है कि नहीं, आप बताइए, आपको पता होना चाहिए, मैंने बताया था गुरु कैसे हुआ, क्योंकि देखिए ये से है, ये बोलता है कि मेरे आगे जो, मेरे पहले जो वर्ण है ना से, उसको मैं डबल करके ही रहूंगा, ये का मेरे कोई फायदा नहीं है, मैं चाहे ये के साथ चिपक के रहूंगा लेकिन मैं से को ही डबल करूंगा। ये ये बोलता आधा वर्ण होता ना, वो यही बात बोलता है। तो आप समझ गए होंगे कि सातवां वर्ण है, पहले और तीसरे चरण के अंदर सातवां वर्ण गुरु होगा, दूसरे और चतुर्थ चरण के अंदर सातवां वर्ण लघु होगा। तो देखिए यहाँ पे ये आ, देख लिया आपने, सातवां वर्ण गुरु है, यहाँ पे देख लिया। अब देखिए आपको यहाँ पे तीसरे चरण में भी दिखा देता हूँ, एक दो तीन चार पाँच छः और ये सात। अब देखिए आप बोलोगे आ, कि हाँ ली तो छोटा है, इसका मतलब ये तो लघु होना चाहिए। लघु क्यों होगा भाई, मैंने बताया ना ये ते चाहे ये के साथ चिपका हुआ है, लेकिन ये बोलता है कि मैं अब इस ते ये के साथ संबंध नहीं रखता हूँ, मैं इस मेरे पहले वाले वर्ण के साथ संबंध रखूंगा। तो ये ते किसके साथ संबंध रखेगा, ली के साथ। तो ली को कर देगा ये डबल। और यही बात ये बोलता है कि सातवां वर्ण पहले और तीसरे चरण के अंदर सातवां वर्ण गुरु होना चाहिए। चलिए ये बात आप समझ गए। अब देखिए अगली बात क्या बोल रहे हैं, अगली बात ऐसी है कि भाई द्वितीय और चतुर्थ चरण ये है ना, इस इसके और इसके अंदर जो सातवां वर्ण होगा वो लघु होगा। तो इसके अंदर आप देख लीजिए ये सातवां वर्ण रे है तो ये लघु है, और ये गु है तो ये भी लघु है। ये था अपना अनुष्टुप छंद। बस अनुष्टुप छंद को आपने मैंने बता दिया। अब मैं देखिए आपको एग्जाम के अंदर कंफ्यूज, ये इतनी बात को मैंने बताया तो आप कुछ स्टूडेंट है वो कंफ्यूज हो गए होंगे, तो आपको मैं बता देता हूँ कि आपको क्या करना है कि जो एक ही बात ध्यान रखनी, पहले तो आठ वर्ण गिन लिए, गिन लिए आठ वर्ण गिन लिए ना, बस थोड़ी सी और बात ध्यान रख लेना कि जो ये अपने प्रत्येक चरण के अंदर छठा और छठा अक्षर तो होगा गुरु और पांचवा अक्षर होगा लघु, बस इतनी बात ध्यान रख लेना आप, हो जाएगा पूरा ये अनुष्टुप छंद कंप्लीट हो जाएगा आपका। तो देखिए मित्रों अब क्या है कि मैं आपको जो ये अगले छंद है ना वो अगले पार्ट के अंदर बताऊंगा, क्योंकि देखिए ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा आप ज़्यादा अगर एक साथ मैं आपको ज़्यादा छंद पढ़ाऊंगा तो वो याद नहीं रहेंगे। अब आप पूरे दिन में आप एक काम करना, बस एक ही काम करना, मैंने ये जो आर्य छंद पढ़ाया ये और ये अनुष्टुप छंद है, इसको आप पूरे दिन में अब जो आप जब से आप देख रहे हो तब से लेके कम से कम पाँच छः घंटे या कहीं पर भी आप फिरो घूमो तो वहाँ पर आप इन दोनों को याद कर लेना। एक बार तो कम से कम बिना देखे याद होने चाहिए, क्योंकि मैंने इतने अच्छे तरीके से आपको समझा दिए। तो अगला जो छंद होगा हमारा ये होगा उपजाति छंद, जो इंद्रवज्रा और उपेंद्र वज्रा का मिश्रण है। तो इसको हम अगले पार्ट के अंदर पूरा एकदम कंप्लीट करेंगे। और ये कैसा लगा ये आप अगर लाइक कर सकते हो तो करना, लेकिन शेयर करना कभी मत भूलना मेरे वीडियो को, बस और मैं कुछ नहीं चाहता आप सबसे। Thank you.